नमस्कार, मैं doctor Puneet Gupta, retina specialist Ghaziabad, आपको पर्दे या retina से संबंधित कुछ बीमारियों के बारे में जानकारी देना चाहूँगा।
इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या मैकुलर होल का इलाज हो सकता है और इसका इलाज कैसे किया जाता है। आँख के पर्दे के केंद्र में इस सबसे सेंसिटिव स्थान मैकुला में छेद बनने की अवस्था को मैकुलर होल बोलते हैं। मैकुलर होल के पेशेंट को अपने देखने के सेंटर के दायरे में धुंधलापन या धब्बा नजर आता है या डिस्टॉर्शन महसूस होता है। अगर मैकुलर होल का इलाज ना किया जाए तो ये परमानेंट विजुअल लॉस होने के चांसेस रहते हैं। मैकुलर होल की जांच के लिए आंख की पुतली को फैलाकर आंख के पिछले भाग यानी retina या पर्दे की जांच की जाती है और अगर उसमें ज़रूरी पाया जाता है तो ओसीटी का स्कैन करके पर्दे की भीतरी लेयर्स का बारे में जानकारी ली जाती है। यदि जांच में मैकुलर होल की अवस्था पाई जाती है तो इस अवस्था में ऑपरेशन करके इस होल को बंद करने का कार्य किया जाता है। मैकुलर होल के इलाज के लिए Vitrectomy का ऑपरेशन किया जाता है, जिस ऑपरेशन में जो आंख के पर्दे पे खिंचाव पैदा करने वाली जेली है उसको आंख के अंदर से रिमूव किया जाता है और आंख के जो अंदर छेद है उसके चारों तरफ आंख के पर्दे की सतह पे जो मेम्ब्रेन बनी होती हैं, जो कि होल के बनने का कारण होती हैं, उनको भी पर्दे की सतह से एक बहुत ही फाइन मेम्ब्रेन सर्जरी के द्वारा और ऑटोमेटेड विट्रियस कटर के द्वारा, जो कि सुई से भी पतला होता है, उसको रिमूव किया जाता है। इसको रिमूव करने के बाद इसमें एक विशेष प्रकार की गैस जो कि आंख के पर्दे के इस होल पे दबाव डालती है, उसको इंजेक्ट किया जाता है। यह एक बहुत ही फाइन और डेलिकेट सर्जरी है। यह ऑपरेशन ऑपरेशन थिएटर में माइक्रोस्कोप के अंडर में एक बहुत ही विशेष प्रकार की सोफिस्टिकेटेड Vitrectomy मशीन के द्वारा किया जाता है। ऑपरेशन के बाद पेशेंट को अपना सर कुछ दिनों के लिए प्रोन पोजीशन में रखना होता है, जिससे कि गैस का बुलबुला सही जगह पे छेद पर दबाव पैदा कर सके। लगभग पचासी से नब्बे परसेंट पेशेंट्स के अंदर ऑपरेशन के बाद होल बंद हो जाता है। रोशनी की रिकवरी में कुछ महीनों का समय लगता है और रोशनी कितनी आएगी ये इस बात पर निर्भर करता है कि ऑपरेशन से पहले होल का साइज़ कितना था और वो होल कितना पुराना था। मैक्युलर होल कोई लाइलाज बीमारी नहीं है। अगर समय रहते इसका सही ऑपरेशन करा लिया जाए तो रोशनी बच सकती है। धन्यवाद।
आशा है आँख की retina या पर्दे से संबंधित बीमारी के बारे में यह जानकारी आपके लिए उपयोगी होगी। धन्यवाद।